जय हिंद एंड हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड यानी कि RRB technician online form 2024 के बारे में कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी दी जाएगी जिससे कि आप इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइज, यहाँ पर जब इसका अनाउंसमेंट हुआ था शॉर्ट नोटिफिकेशन में, उस वक्त आपकी टोटल 9000 पोस्ट थी, बट अब आपकी वैकेंसी बढ़ा दी गई है। अब आपकी टोटल वैकेंसी 9144 है जिसके लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं। तो वीडियो को यहां पर अच्छे से आपको बिना स्किप किए देखना होगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको हमारी वेबसाइट jobsgyan.in का लिंक दिया है। ये लिंक आप जैसे ही ओपन करेंगे तो आपके सामने इस भर्ती की जानकारी आएगी। आप यहाँ पर पूरी एलिजिबिलिटी की जानकारी जान सकते हैं, जिसमें कि एज लिमिट, आपकी एप्लीकेशन फीस, आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स, क्वालिफिकेशन की जानकारी, ये सभी जानकारी चेक कर लेंगे। एंड ये जानकारी चेक करने के बाद में आप यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में आएंगे और आपको अप्लाई ऑनलाइन लिंक ओपन करना है। अब गाइज आपके सामने यहाँ पर अप्लाई की वेबसाइट आ चुकी है और यहाँ पर गाइज आपको अप्लाई करने के लिए क्या करना है, अप्लाई के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको क्रिएट एन अकाउंट इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड then आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अभी आपको सबसे पहले कंट्री ऑफ नेशनलिटी के अंदर इंडिया सेलेक्ट कर लेना है अगर आप इंडिया से है। फिर आप यहाँ पर आपका फुल नेम एंटर करेंगे और ये जो आप यहाँ पर फुल नेम आपका भर रहे हैं ये आपको 10th के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में भरना है। फिर आपको यहाँ पर आपके नाम को दोबारा डाल करके वेरीफाई करना है। एंड then आपसे पूछा कि क्या आपने आपका नाम कभी बदला है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको आपकी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी होगी। कैलेंडर के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से जो भी आपका ईयर है वो सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद में जो आपका मंथ है वो आपको सेलेक्ट करना है। एंड then फिर आप यहाँ पर डे सेलेक्ट कर लेंगे। इसको दोबारा सेलेक्ट करके आपको यहाँ पर वेरीफाई कर देना है। फिर आप यहाँ से आपका जेंडर सेलेक्ट करेंगे और जेंडर को दोबारा सेलेक्ट करके वेरीफाई कर देंगे। फिर आपको यहाँ पर आपका फादर का नेम एंटर करना है और ये भी आपको 10th के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग अंग्रेजी के बड़े अक्षरों के अंदर लिखना है। फिर इसको दोबारा डाल करके वेरीफाई कीजिए एंड then जो आपकी माताजी का नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद इसको भी दोबारा डाल करके वेरीफाई कर देंगे। फिर गाइज यहाँ पर आपको आपका जो आधार कार्ड का नंबर है वो डालना है और उसके बाद में वेरीफाई यूजिंग आधार इसके ऊपर क्लिक करना है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप I do not have Aadhaar card इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं। अब गाइज आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जहां पर आपको बोला है कि my Aadhaar detail are same as per matriculation certificate marksheet, यानी कि अगर आपका जो जानकारी 10th के सर्टिफिकेट के अंदर है जिसमें कि नाम, डेट ऑफ बर्थ है, यही जानकारी अगर आपकी आधार कार्ड के अंदर भी है तो आप यहां पर टिक कर देंगे। अगर आपकी जानकारी आधार कार्ड के अंदर अलग है और 10th के सर्टिफिकेट के अंदर अलग है तो आप इसको अनटिक करके यहां पर आधार कार्ड के अकॉर्डिंग जानकारी भरेंगे। बट जैसे कि मैंने कहा कि अगर आपकी जानकारी 10th के सर्टिफिकेट के अंदर भी सेम है और आधार कार्ड के अंदर भी सेम है। तो फिर आप इसके ऊपर टिक करके यहाँ पर टिक करेंगे एंड then verify के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में गाइज आपका आधार वेरीफाई हो जाएगा। और मैं अभी उनके लिए जानकारी बता रहा हूं जिनके पास आधार कार्ड नहीं है और वो I do not have Aadhaar card उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो फिर उनको यहाँ पर आधार कार्ड के अलावा कोई एक अन्य आईडी सेलेक्ट करनी होगी। जो भी आईडी आपने सेलेक्ट किया उसका नंबर यहाँ पर डालना होगा और किसके द्वारा ये आईडी आपकी जारी हुई है वो इश्यूइंग अथॉरिटी का नाम आपको यहाँ पर देना होगा और कहाँ से इशू हुई है उस पहले इसका नाम भी आपको यहाँ पर देना है। फिर आप यहाँ पर आपका ईमेल एड्रेस डालेंगे, जनरेट ईमेल OTP के ऊपर क्लिक करेंगे, आपकी ईमेल के ऊपर OTP जाएगा जो कि आप यहाँ पर डाल करके वेरीफाई करेंगे। सेम तरीके से नंबर डालना है, जनरेट मोबाइल OTP पर क्लिक करना है और वो OTP आपको यहाँ पर डाल देना है। और इसके बाद में आपको यहाँ पर एक पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड में आपको यहाँ पर इंग्लिश का कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, साथ ही कोई एक डिजिट ये इस्तेमाल करने हैं। एंड then उस पासवर्ड को दोबारा डाल करके आप वेरीफाई करेंगे और उसके बाद ये कैप्चा कोड यहाँ पर डाल करके preview and create an account इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में गाइज आपके सामने यहाँ पर आपके रजिस्ट्रेशन का प्रीव्यू आ जाएगा। आप उसको वेरीफाई करने के बाद में यहाँ पर देखेंगे कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। पर गाइज अभी मुझे यहाँ पर ये जानने को मिल रहा है कि जो अभी आपके रिसेंटली RRB ALP के फॉर्म आए थे उसमें आपने जो रजिस्ट्रेशन किया था वही रजिस्ट्रेशन आपका यहाँ पर भी काम आने वाला है, क्योंकि जब मैं अपनी वही वाली ईमेल आईडी यहाँ पर डाल करके जनरेट OTP कर रहा हूँ तो आ रहा है कि मेरी ईमेल आईडी पहले से रजिस्टर्ड है। इसका मतलब ये होता है कि उन कैंडिडेट को दोबारा से रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है जिन्होंने ALP का फॉर्म भी भरा था। तो बेसिकली अगर आप फ्रेशर है तो आपको जैसे कि मैंने बताया ऐसे आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। एंड अगर आपने पहले से ALP के अंदर फॉर्म भरा था और अभी आप ये फॉर्म भर रहे हैं तो फिर डायरेक्टली अब आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे तो आप यहाँ पर होम पेज पर आ जाएंगे और उसके बाद में आपको already and have an account इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड then जो अभी आपने ईमेल आईडी या नंबर रजिस्टर किया हुआ वो यहाँ पर आपको डालना है। जो पासवर्ड आपने बनाया वो पासवर्ड आप यहाँ पर भरेंगे, ये कैप्चा कोड डालेंगे और लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो गाइज यहाँ पर आपका इस तरह से लॉगिन हो जाएगा। और मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि मैंने उसी इन्फॉर्मेशन से यहाँ पर लॉगिन किया है जो कि मैंने जब ALP का फॉर्म भरा था उस वक्त बनाई थी। तो इसका मतलब है कि जिन्होंने ALP का फॉर्म भरा था उनको रजिस्ट्रेशन करने की दोबारा से आवश्यकता नहीं है, उनको अपनी पहले वाली रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और पासवर्ड का इस्तेमाल करके इस फॉर्म को भरना है। तो जैसे कि हमने यहाँ पर अब लॉगिन कर लिया तो हमारे सामने यहाँ पर वैकेंसी आ चुकी है टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट सिग्नल और यहाँ पर आपकी टेक्नीशियन ग्रेड 3। तो जिस पोस्ट पर भी आपको अप्लाई करना है उसी के नीचे पहले तो आप टिक करेंगे और उसके बाद में नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके पहले आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि आप कौन से RRB के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप जिसके लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं वही आपको सेलेक्ट करना है एंड then आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कीजिए। इसके बाद गाइज यहाँ पर मेरे सामने इन्फॉर्मेशन में आता है कि this data is fetched from your previous save data, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कि मैंने ALP का भी फॉर्म भरा था तो उसमें मैंने जो जानकारी भरी थी वो जानकारी यहाँ पर ऑटोमेटिकली फैच कर ली गई है। एंड मैं आपको फिर से बता दूं कि अगर आप फर्स्ट टाइम इस वेबसाइट का इस्तेमाल करके ये टेक्नीशियन का फॉर्म भर रहे हैं तो फिर आप यहाँ पर आपकी ये सब जानकारी भरेंगे जो कि मेरे यहाँ पर फैच की गई है, जिसमें कि गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या क्या जानकारी, जिसमें कि मैरिटल स्टेटस है, आपका रिलीजन आपको सेलेक्ट करना होगा। फिर आपसे पूछा कि do you Wish to avail fee exemption, जो SC ST category को फीस के अंदर छूट मिलती है, क्या आप वो लेना चाहते हैं? अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप नो करेंगे। एंड उसके बाद में गाइज यहाँ पर आपको बताना है choice of language for exam, तो किस लैंग्वेज के अंदर आप एग्जाम देना चाहेंगे वो लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर लीजिए। Permanent visible mark of identification first, आपकी बॉडी के ऊपर वो निशान जिससे आपकी बॉडी की पहचान होती है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। अगर आपकी बॉडी के ऊपर कोई मार्क नहीं है तो आप नो मार्क लिख दीजिए। फिर सेकंड मार्क के बारे में पूछा है, अगर दो मार्क है तो दोनों मार्क के बारे में लिख दे, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो मार्क लिखना होगा। अब आती है आपकी कास्ट कैटेगरी की जानकारी। तो पहले तो आपको कास्ट कैटेगरी सेलेक्ट करनी है और फिर जो आपका सर्टिफिकेट नंबर है कैटेगरी का वो आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद गाइज आप देखेंगे इश्यूइंग अथॉरिटी, तो इश्यूइंग अथॉरिटी कहाँ पर दी होती है आपके सर्टिफिकेट में वो मैं आपको बताता हूँ। ये कास्ट सर्टिफिकेट है जो कि आप वीडियो में देख सकते हैं, जहां पर सक्षम अधिकारी के बाद में तहसीलदार लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है मेरा सर्टिफिकेट तहसीलदार के द्वारा जारी हुआ है। तो आपको यहां पर इश्यूइंग अथॉरिटी में कहीं पर भी तहसीलदार अगर दिखाई दे रहा है तो वो आप यहां पर तहसीलदार सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहां पर तालुका मजिस्ट्रेट है तो इसका मतलब तहसीलदार ही होता है, मैं यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आपको सर्टिफिकेट चेक करना है और जहाँ यहाँ पर सक्षम अधिकारी के बाद में जो भी अधिकारी की पोस्ट का नाम लिखा है वही पोस्ट आपको सेलेक्ट करनी है। इश्यूइंग स्टेट कौन सी है, तो मेरा यूपी से जारी हुआ है, मैं यूपी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर डेट ऑफ इशू आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी जारी दिनांक में, वो आप जारी दिनांक यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। एंड then आपको बोला है कि do you wish to avail free rail travel pass for the exam, अगर आप ये लेना चाहते हो तो आप यहाँ पर यस करेंगे। फिर आपको नियरेस्ट रेलवे स्टेशन का नाम देना होगा और उसके बाद में आपको यहाँ पर आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना है पीडीएफ के फॉर्मेट में, जिसका साइज 300 KB से कम होना चाहिए। तो आप यहाँ पर ब्राउज के ऊपर क्लिक कीजिए और ब्राउज के ऊपर क्लिक करने के बाद में जहाँ पर भी आपकी फाइल है वो आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओपन कर लेंगे और उसके बाद सेव के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी फाइल यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आपको आपका परमानेंट एड्रेस भरना है, जिसमें कि आप आपकी स्टेट सेलेक्ट करेंगे, फिर आपकी डिस्ट्रिक्ट, इसके बाद में आपका एड्रेस यहाँ पर इस बॉक्स में लिख देंगे। आपका विलेज, टाउन, सिटी कौन सा है वो आप यहाँ पर लिखेंगे और अपना पिन कोड डाल देंगे। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर नीचे टिक करेंगे, नहीं तो आपको अनटिक करके अलग से अपना परमानेंट एड्रेस भर देना है। मेरा सेम है प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस, इसलिए मैंने टिक किया। और अब यहाँ पर आपको सेव के ऊपर क्लिक करना है जिससे कि जानकारी सेव हो जाए। फिर आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर गाइज आपके सामने कैटेगरी डिटेल में कुछ सवाल आए, जैसे कि क्या आप एक्स सर्विसमैन है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप नो करेंगे। अगर आप विकलांग है तो आप यस करिए, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना होगा। अगर आप ईबीसी सर्टिफिकेट होल्डर है, इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास से है तो आप यस करिए, नहीं तो आपको नो करना है। क्या आप एक एम्प्लॉय है इंडियन रेलवे के, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। Current employment status, name of the current department organisation, अगर आपका इनमें से कोई डिपार्टमेंट है जहां पर आप काम करते हैं तो वो आप सेलेक्ट कर ले, नहीं तो आप not applicable को सेलेक्ट करेंगे। फिर are you a course completed act apprentice, अगर आपने किया है एक्ट अप्रेंटिस तो आप यस करिए, नहीं तो आपको नो करना है। फिर आपको यहाँ पर बैंक डिटेल देनी है जिसमें कि आपकी फीस रिफंड की जाएगी।
तो आपको यहाँ पर पहले अकाउंट होल्डर नेम देना है, अकाउंट का नंबर देना है एंड then उस नंबर को दोबारा डाल करके वेरीफाई करना है, आपके बैंक का IFSC code देना है और कंफर्म के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपका बैंक नेम और बैंक का एड्रेस ऑटोमेटिकली फैच कर ले जाएगा। इसके बाद आप सेव करेंगे और फिर नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन की जानकारी आती है, तो मैंने यहाँ पर अपनी 10वीं की जानकारी पहले से भर रखी है। आप यहाँ पर ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस तरह से 10वीं की जानकारी आएगी, जहाँ पर आपको पहले स्टेट सेलेक्ट करनी है, फिर आपका डिस्ट्रिक्ट जहाँ से आपने आपकी 10वीं की है, फिर आपको बोर्ड का नाम देना है और कब आपने आपकी 10वीं पास कर ली थी वो ईयर आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे एंड then आपको 10th का रोल नंबर देना है और उसके बाद आप इस जानकारी को ऐड कर देंगे। एंड then उसके बाद में आपके पास अगर NAC certificate तो NAC, 12वीं है तो 12वीं और ITI है तो ITI, वो आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि मैं ITI select करता हूँ। ITI select करने के बाद में यहाँ पर आपको आपका ट्रेड सेलेक्ट करना है, कहाँ से आपने ITI किया वो स्टेट आपको सेलेक्ट करनी है, फिर आपको आपकी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, फिर आपको यहाँ पर आपके इंस्टीट्यूट का नाम देना है जहाँ से आपने ये आपकी क्वालिफिकेशन की है, तो आप यहाँ पर इसका नाम दे दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ पासिंग देनी है कि कब आपने ये क्वालिफिकेशन आपकी पास कर ली थी। एंड then guys यहाँ पर आप देखेंगे सर्टिफिकेट इश्यूड बाय NCVT या फिर SCVT, वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। सर्टिफिकेट टाइप क्या है, नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट या फिर स्टेट ट्रेड सर्टिफिकेट, तो जो भी है वही आप सेलेक्ट कीजिए एंड then add के ऊपर क्लिक करके इस जानकारी को ऐड कर दीजिए। अब अगर आपके पास NAC certificate है, 12वीं भी है, तो आप वो भी जानकारी सेम तरीके से भर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कीजिएगा। अब गाइज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि एक्साइटिंग फोटो एंड सिग्नेचर, मेरा फोटो एंड साइन पहले से यहाँ पर है इसलिए मेरी जानकारी यहाँ पर दी गई है। आप यहाँ पर जो आपने कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड किया था उसको भी व्यू कर सकते हैं और अभी आप यहाँ पर फोटो एंड साइन अपलोड करेंगे। आप देख सकते हैं कि फोटो का बैकग्राउंड व्हाइट होना चाहिए और उसका जो पिक्सल है वो कितना होना चाहिए वो आप देख सकते हैं, डायमेंशन क्या रहना चाहिए, फॉर्मेट क्या रहना चाहिए, उसकी पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। आप यहाँ पर व्यू सैंपल फोटो के ऊपर क्लिक करके जो आपके फोटो का सैंपल है वो भी व्यू कर सकते हैं कि किस तरह का फोटो एक्सेप्ट किया जाएगा। एंड उसके बाद में यहाँ पर गाइज आपको आपका सिग्नेचर भी अपलोड करना होगा, तो आप यहाँ पर ब्राउज के ऊपर क्लिक कीजिएगा और ब्राउज के ऊपर क्लिक करने के बाद जहां पर भी आपकी फोटो फाइल है वो आप सिलेक्ट करेंगे एंड then यहाँ से ओपन कर लेंगे। इसके बाद आपको आपकी साइन की फाइल सेलेक्ट करनी है और यहाँ से ओपन करनी है। फिर आप यहाँ पर अपलोड एंड सेव इसके ऊपर क्लिक करेंगे। Then guys आप यहाँ पर नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद में इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आएगा जहां पर बोला है एलिजिबल पोस्ट टू अप्लाई, तो आप मैं यहाँ पर इनके लिए एलिजिबल हूँ, मैं यहाँ पर इनको प्रेफरेंस देता हूँ पहले नंबर पर इस तरह से, तो जिसको आपको जिस नंबर पर रखना है उसी नंबर पर आप उसको रख दीजिएगा। एंड उसके बाद में फिर आप यहाँ पर इसके ऊपर टिक कीजिएगा और फिर आप यहाँ पर थोड़ा सा और नीचे आएंगे, आप देखेंगे कि आपको यहाँ पर टिक करने को बोला है, आप इसके ऊपर टिक कीजिए और फिर कहाँ से आप ये फॉर्म भर रहे हैं उस पैलेस का नाम आपको यहाँ पर लिखना है और उसके बाद आप प्रीव्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने आपके फॉर्म का प्रीव्यू आएगा और ये सभी जानकारी चेक करने के बाद में आप यहाँ पर टिक कीजिए। और उसके बाद गाइज आप यहाँ पर अगर आपको लगता है कि कोई जानकारी गलत हो गई है तो एडिट के ऊपर क्लिक करके जानकारी एडिट कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक करके यहाँ से सबमिट कर देंगे, जिससे कि आपका जो फॉर्म है वो फाइनल सबमिट हो जाएगा।
फॉर्म सबमिट हो जाने के बाद में आप देख सकते हैं कि इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आप यहाँ पर पे नाउ के ऊपर क्लिक कीजिए एंड इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर टिक कीजिए और फिर प्रोसीड पर क्लिक कर दीजिए। अभी यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम है पेमेंट करने में, क्योंकि अभी भी लिंक एक्टिवेट हुआ है। तो जैसे ही आपका लिंक सही से काम करने लगेगा तो आप अपनी एप्लीकेशन फीस ऑनलाइन माध्यम का इस्तेमाल करके जमा कर पाएंगे। मैं आपके लिए यहाँ पर रात में ही ये वीडियो बना रहा हूँ। अभी मैं अगर आपको टाइम दिखाऊँ तो रात के 12:32 हुए हैं। अभी अभी लिंक एक्टिवेट हुआ और तुरंत मैंने आपके लिए वीडियो बना दी। अब अगर आपका कोई सवाल, कोई डाउट रह गया है तो आप वो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching and मेरी तरफ से गुड नाइट।